हेलो फ्रेंड्स, तो आज की हमारी मूवी में हम देखेंगे कि कैसे एक आदमी का बिताया हर एक मिनट उसके एक साल के बराबर होता है। तो शुरू करने से पहले प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मूवी के शुरू में हम Teddy नाम के एक आदमी को एक पार्टी में देखते हैं जो अपनी गर्लफ्रेंड बेका के साथ वहां आया है। वहीं उसकी मुलाकात एक लियान नाम की लड़की से होती है जिसे वो गलती से किस कर बैठता है। जल्दी ही उनकी ये मुलाकात प्यार में बदल जाती है और देखते ही देखते उनकी रिलेशनशिप को चार साल हो जाते हैं। एक दिन Teddy लियान को अपने पिता की कब्र पर ले जाता है और उनकी बातों से पता चलता है कि उनकी एंगेजमेंट हो चुकी है। लियान काफी टाइम से उससे शादी करने को कह रही है, लेकिन Teddy समय की बिल्कुल कद्र नहीं करता और हर बार शादी को टाल देता है। वहीं Teddy एक बूढ़ी औरत से मिलता है जो उसे कहती है कि अब उसे बिना देर किए शादी कर लेनी चाहिए। Teddy को ये बहुत अजीब लगता है, लेकिन वो लेडी उसे समझाती है कि टाइम किसी के लिए नहीं रुकता। वो कहती है कि क्या होगा अगर उसकी लाइफ अचानक से स्पीड पकड़ ले और वो अपने बिताए बेहतरीन लम्हे तक एंजॉय ना कर सके। जाते वक्त वो लेडी उसे बताती है कि जल्दी ही वो उसे उसकी शादी का एक तोहफा भेजेगी और Teddy इसके लिए हमेशा उसका शुक्रमंद रहेगा। आगे हम उन दोनों की शादी होते हुए देखते हैं और वो लोग अपने खरीदे हुए नए घर में शिफ्ट हो जाते हैं। वहाँ वो अपनी शादी के गिफ्ट देखते हैं जिनमें एक पौधा और दूसरे गिफ्ट के अलावा एक कैन भी है। उस कैन के साथ एक मैसेज इसे दस साल बाद खोलने को कह रहा है। Teddy को समझ नहीं आता कि ऐसा गिफ्ट कोई क्यों भेजेगा और वो उसे साइड में रखकर सोने चले जाते हैं। अगली सुबह उठते ही उसे सब कुछ बदला हुआ लगता है, जैसे घर में नया फर्नीचर लगा हुआ है। शादी में गिफ्ट मिला पौधा एकदम से बड़ा हो गया है। वो लियान को आवाज लगाता है और देखकर हैरान हो जाता है कि वो प्रेग्नेंट है। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं होता, लेकिन लियान उसे बताती है कि आज उनकी एनिवर्सरी है। उसे लगता है कि जैसे वो कोई सपना देख रहा है और थोड़ी देर आराम करने के लिए लेट जाता है। आंख खुलते ही वो देखता है कि उसके कपड़े चेंज हो गए हैं। वो तुरंत लियान को बुलाता है और नोटिस करता है कि वो अब प्रेग्नेंट नहीं है। उसे लगता है कि शायद वो एक बुरा सपना था और अब सब कुछ ठीक हो चुका है। तभी उसे बच्चे के रोने की आवाज आती है और पता चलता है कि उसकी एक बेटी है जो अब कई महीने की हो गई है। वो अपने फोन में पुरानी फोटोज देखता है जहां वो अपनी बेटी के साथ है। लियान उसे उसकी बेटी टालूला से मिलाती है और Teddy समझ जाता है कि यहाँ कुछ तो गड़बड़ हो रही है। वो लियान को समझाने की कोशिश करता है कि शायद वो टाइम ट्रेवल कर रहा है क्योंकि उसके बिताए कुछ ही मिनट में वो एक साल आगे आ जाता है। लियान को लगता है कि वो फिर से अपनी एनिवर्सरी भूल गया है और इसीलिए नाटक कर रहा है। Teddy को पता है कि कुछ ही मिनटों में वो फिर एक साल आगे चला जाएगा और इसीलिए वो अपने एक दोस्त सैम को फोन मिलाता है। वो ठीक एक साल बाद उसे अपने घर के बाहर मिलने को कहता है क्योंकि Teddy के हिसाब से इसमें सिर्फ कुछ ही मिनट्स लगेंगे। वो कंफर्म करने के लिए एक संतरे को एक गमले में छुपा देता है और तभी टाइम चेंज हो जाता है। वो देखता है कि वो संतरा एकदम सड़ चुका है जैसे काफी टाइम से यहाँ पड़ा हो। तभी उसे बाहर से सैम की आवाज आती है और वो उससे मिलने जाता है। वो उसे अपने साथ बीत रही घटना के बारे में बताता है कि कैसे उसकी लाइफ बहुत तेजी से गुजर रही है। सैम को कुछ समझ नहीं आता, लेकिन वो उसे एक मूवी का आइडिया देता है जिसमें हीरो इसे रोकने के लिए अपने दिन को परफेक्ट तरह से जीता है ताकि उसके आने वाला कल बेहतरीन हो सके। Teddy को भी ये आइडिया पसंद आता है और वो वापस अंदर चला जाता है। वहाँ आके वो देखता है कि टेलुला और बड़ी हो चुकी है और बोलने लगी है। लियान वहाँ आकर उसे बताती है कि कैसे वो हमेशा अपने काम में बिजी रहता है और इसीलिए उनके बीच अक्सर लड़ाई होती है। Teddy उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन लियान वहाँ से नाराज होकर चली जाती है। उसी वक्त टाइम एक साल आगे बढ़ जाता है और Teddy देखता है कि वो घर में अकेला है। तभी वहाँ सैम आता है और Teddy को पता चलता है कि वो और लियान अलग रह रहे हैं क्योंकि उनका डिवोर्स होने वाला है। Teddy ये सुनकर परेशान हो जाता है और सैम से लियान को वापस पाने में मदद मांगता है। वो लोग उसे फोन करते हैं और एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने के लिए बुलाते हैं, लेकिन नाराज लियान मना कर देती है। वो फ्रिज से बियर निकालने जाता है और तभी टाइम फिर से बदल जाता है। वो देखता है कि सैम वहाँ से जा चुका है। वो अपने ड्राइंग रूम में आता है जहाँ उसे एक लड़की दिखाई देती है। उसे लगता है कि लियान वापस आ गई है, लेकिन वो देखता है कि ये तो उसकी पुरानी गर्लफ्रेंड बेका है। पता चलता है कि उनके बीच काफी टाइम से रोमांस चल रहा है। Teddy उसे वहाँ से भगाने की सोचता है और तभी वहाँ लियान आ जाती है। बेका को छुपा कर वो लियान को अंदर ले आता है। ऐसा लगता है जैसे उनके बीच सब ठीक होने वाला है, लेकिन लियान को पता चल जाता है कि वहाँ कोई और लड़की भी है और वो नाराज होकर वहाँ से चली जाती है। बेका भी उससे नाराज होकर वहाँ से चली जाती है और जैसे ही Teddy मुड़ता है टाइम फिर से चेंज हो जाता है। वो देखता है कि बेका उसके लिए कॉफी बना रही है। वो बताती है कि उसी के कहने पर अब वो उसके साथ रह रही है। Teddy परेशान हो जाता है और सैम को जल्दी से अपने घर आने को कहता है। वो बेका को बताता है कि वो अपनी वाइफ से बहुत प्यार करता है और उसके साथ नहीं रह सकता। सैम के आने पर वो उसे लियान के घर चलने को कहता है। वहाँ उसे पता चलता है कि सैम को स्किन कैंसर है और यह सुनकर उसे बहुत दुख होता है। वो उससे वादा लेता है कि वो अगले साल भी उससे जरूर मिलेगा। लियान के घर आके उसे पता चलता है कि वो किसी और से प्यार करने लगी है और डिवोर्स पेपर्स पर उसके साइन का वेट कर रही है। Teddy ऐसा करने से मना करता है और तभी वो फिर से एक साल आगे चला जाता है। इस बार वो देखता है कि लियान अपने बॉयफ्रेंड पैट्रिक के साथ है जो एक डॉक्टर है। Teddy उसे बुरा भला कहता है, लेकिन लियान उसे शांत करती है। Teddy पैट्रिक से अपने प्रॉब्लम के बारे में पूछता है और परेशान होकर रोने लगता है। वहीं उसे पता चलता है कि लियान से उसकी शादी की अंगूठी कहीं गुम हो गई है। इन सब से दुखी होकर वो डिवोर्स पेपर्स पर साइन कर देता है। वो लियान के डॉग को घुमाने बीच पर ले जाता है और वहाँ टाइम फिर से आगे बढ़ जाता है। उसकी लंबी दाढ़ी उगाती है और वो बूढ़ा हो जाता है। उसे वहाँ पड़ी एक चॉकलेट मिलती है जिसमें नट्स हैं। Teddy जिसे नट्स से एलर्जी है उसे खाकर अपनी लाइफ खत्म करने की सोचता है, लेकिन तभी वहाँ बैठी एक छोटी लड़की उससे बात करने आती है। वो उसे उसके पेरेंट्स के बारे में पूछता है और पता चलता है कि वो उसकी बेटी तालूला है। वो उसे उसके घर छोड़ता है और पूछता है कि ऐसा क्या है जो वो सबसे ज्यादा चाहती है। टालूला उसे बताती है कि वो उसके साथ और ज्यादा टाइम बिताना चाहती है और यह सुनकर Teddy को अपने पुराने दिन याद आते हैं जहां वो अपने टाइम को कभी अच्छे से मैनेज नहीं कर पाया। तभी लियान बाहर आती है और Teddy को पता चलता है कि उसकी और पैट्रिक के बीच में कुछ प्रॉब्लम चल रही है। यह कहकर लियान चली जाती है और Teddy को उसे एनिवर्सरी विश करना याद आता है। वो जैसे ही खिड़की से झांकता है एक साल और बीत जाता है। उसके काफी आवाज देने पर भी लियान बाहर नहीं आती और वो एक बार फिर सैम को फोन मिलाता है, लेकिन देखता है कि सैम का नंबर बंद आ रहा है। वो अपने फोन में पिक्चर्स देखता है जहां सैम हॉस्पिटल में एडमिट है। वो समझ जाता है कि सैम अब इस दुनिया में नहीं है। वो उसकी कब्र पर जाता है और कहता है कि उसने उससे मिलने का वादा किया था। तभी वहाँ एक बार फिर उसे वही बूढ़ी औरत मिलती है जो मूवी के शुरू में मिली थी। वो उसे बताती है कि ये गिफ्ट उसी ने उसे दिया था। Teddy उसे अपनी प्रॉब्लम के बारे में बताता है और कहता है कि ये कोई गिफ्ट नहीं बल्कि एक श्राप है। वो उसे यह सब कुछ रोकने को कहता है, लेकिन वो लेडी उसे बताती है कि वो इसे नहीं रोक सकती, लेकिन वो उसे उस टीन कैन के बारे में याद दिलाती है जो उसे शादी वाले दिन गिफ्ट मिला था। इससे पहले कि वो उसे कुछ और बता पाए टाइम चेंज हो जाता है और Teddy वहाँ अकेला रह जाता है। वो उस कैन को ढूंढने लियान के घर आता है और उससे शादी में मिले गिफ्ट्स के बारे में पूछता है। उन्हें वो कैन मिल जाता है और वो दोनों मिलकर उस कैन को खोलते हैं। वो देखते हैं कि उसके अंदर वही शादी की रिंग है जो लियान से गुम हो गई थी। उस रिंग को पहनते ही वहाँ सीन बदल जाता है और Teddy वापस अपनी शादी वाले दिन में आ जाता है। उसे अपनी गलतियों का एहसास हो चुका था और वो तुरंत उन्हें ठीक करने लगता है। पहले वो अपना हनीमून बुक कराता है और फिर अपने ऑफिस में फोन करके ढेर सारी छुट्टियां लेता है ताकि लियान के साथ ज्यादा टाइम बिता सके। वो सैम को फोन करके तुरंत एक कैंसर के डॉक्टर से मिलने को बोलता है ताकि टाइम रहते वो अपना इलाज करा सके। एंड सीन में वो लियान से प्रॉमिस करता है कि वो अब अपने टाइम को सही से यूज करेगा और इसी के साथ हमारी मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.